अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। Welcome to the base academy. बच्चों, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं चैप्टर नंबर 21 न्यूक्लियर physics से interaction of radiation with matter. Alpha radiations, beta radiations और गैमा रेडिएशंस ये किस तरह से बिहेव करती हैं, ठीक है, जब ये matter के साथ इंटरेक्ट करती हैं, ठीक है जी। तो ये आप देख रहे हैं जी, यहाँ पर अल्फ़ा radiation, बीटा radiation और गैमा radiation की एक सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन है। ये अल्फ़ा radiation जो है इनके सामने ये एक पेपर है और उसके बाद ये जो बीटा radiation है इनके सामने एक एल्यूमिनियम की शीट है और गैमा radiation जो है इनके सामने लेड का एक ब्लॉक है। तो आगे चल के हम देखेंगे इन चीज़ों का क्या मतलब है, लेकिन पहले हम कुछ प्रॉपर्टीज़ को ज़रा डिस्कस कर लेते हैं कि किन प्रॉपर्टीज़ की बुनियाद पर हमने ये डिस्कस करना है कि ये radiation जब इंटरेक्ट करती हैं matter के साथ तो इनका बिहेवियर कैसा होता है। तो ज़रा पहले उन प्रॉपर्टीज़ को देख लेते हैं। सबसे पहले हमारे पास है रेंज। बच्चों, रेंज ये होती है कि कोई भी हमारी जो radiation है, कोई भी हमारी radiation जब वो किसी भी matter के साथ, फ़र्ज़ कर लें कि ये हमारे पास कोई भी matter है और ये हमारे पास हमारी radiation आ रही है, जब ये radiation इस matter के अंदर एंटर होती है तो एंटर होने के बाद ये कितना पेनिट्रेट करती है इस मीडियम के अंदर, इस matter के अंदर, इस सब्सटेंस के अंदर, तो इस पेनिट्रेशन को हम बोलते हैं इसकी रेंज, ठीक है। In radioactivity the distance that a particle travels from its source through matter, यानी कि matter के अंदर पार्टिकल जो है वो कितना पेनिट्रेट करता है उस उस मीडियम के अंदर, उस matter के अंदर वो कितना ट्रैवल करता है, ये कहलाती है उस radiation की रेंज। बच्चों, रेंज जो है ये डिपेंड करती है first of all type of particle. अब टाइप ऑफ पार्टिकल में बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, इसमें पार्टिकल का चार्ज आ जाता है, ठीक है, कि अगर चार्ज ज़्यादा होगा तो क्या होगा, चार्ज कम होगा तो क्या होगा। दूसरे नंबर पे आ जाता है पार्टिकल का मैस, ठीक है। पार्टिकल का मैस क्या होगा, अगर ज़्यादा मैस होगा तो उसकी रेंज ज़्यादा होगी या कम होगी, और अगर कम मैस होगा तो उसकी रेंज क्या होगी। तो रेंज डिपेंड करती है टाइप ऑफ पार्टिकल के ऊपर, और उस टाइप के अंदर मैंने दो चीज़ें डिस्कस की, चार्ज और मैस। इसके अलावा ओरिजिनल एनर्जी, उस पार्टिकल की जो काइनेटिक एनर्जी है वो कितनी है, काइनेटिक एनर्जी के अंदर स्पीड भी आ जाएगी या मोमेंटम आप कह लें, ठीक है। उसके बाद जो अगली चीज़ है वो है मीडियम, यानी कि जिस मीडियम के अंदर हमारा पार्टिकल ट्रैवल कर रहा है उस मीडियम के जो मॉलिक्यूल्स हैं या उस मीडियम के जो एटम्स हैं उन एटम्स का आयोनाइजेशन पोटेंशियल क्या है, ठीक है, आयोनाइजेशन पोटेंशियल क्या है, क्या उनको आसानी से आयोनाइज किया जा सकता है या उनको आसानी से आयोनाइज नहीं किया जा सकता। तो रेंज इन सारी चीज़ों के ऊपर डिपेंड करती है।
अब अगली जो प्रॉपर्टी हमारे पास है वो है आयोनाइजेशन पावर। ठीक है बच्चों, जब रेडिएशंस एंटर होती हैं matter के अंदर तो उस मीडियम या उस matter के साथ इनके जो interaction होते हैं वो दो तरह के interaction होते हैं। एक तो होते हैं डायरेक्ट कोलाइजन, यानी कि हमारे पास फ़र्ज़ कर लें कि उस मीडियम का ये एटम है और ये आ रही है हमारी radiation, तो radiation जब इंटरेक्ट करती है तो डायरेक्टली इसके साथ इसका कोलाइजन होता है, इसको आप हेड ऑन कोलाइजन कह लें। ठीक है, एक तो इस तरह से interaction हो सकता है radiation का matter के साथ, या दूसरा है इलेक्ट्रोस्टैटिक interaction. बच्चों इलेक्ट्रोस्टैटिक interaction दो तरह के होते हैं, या तो अट्रैक्शन हो सकती है और या रिपल्शन हो सकती है। ठीक है, क्योंकि हमारे पास जो दो तरह की रेडिएशंस हैं, अल्फा और बीटा, ये दोनों चार्ज radiation है। अल्फा के ऊपर जो चार्ज है वो प्लस टू होता है और बीटा के ऊपर चार्ज माइनस वन भी हो सकता है, प्लस वन भी हो सकता है, लेकिन गैमा के ऊपर कोई चार्ज नहीं होता। तो अल्फा radiation या बीटा radiation जब ये किसी भी मीडियम में एंटर होती हैं तो इनका कोलाइजन इलेक्ट्रोस्टैटिक भी हो सकता है। तो ये करती क्या है, जब ये किसी भी मीडियम के एटम या मॉलिक्यूल के साथ इंटरेक्ट करेंगी तो उसे क्या कर देंगी, उसे या तो ये एक्साइट कर देंगी, ठीक है, और या ये उसे क्या कर देंगी, आयोनाइज कर देंगी। दोनों सूरतों में they will lose their energy. ये radiation जो है ये इस मीडियम के एटम्स को एक्साइट करें या आयोनाइज करें, ये क्या करेंगी, they will lose their energy, they will lose their energies. ठीक है, they will lose their energies. और जब ये अपनी एनर्जीज, क्योंकि ये interaction एक दफ़ा तो नहीं होना, ये interaction बार बार होना है, तो बार बार interaction की वजह से ये क्या करेंगी, अपनी सारी एनर्जी को लूज कर देंगी और they will come to rest, या आप दूसरे लफ्ज़ों में कहेंगे कि ये मीडियम इनको एब्जॉर्ब कर लेगा। ठीक हो गया जी। तो आयोनाइजेशन पावर क्या है, the ability of nuclear radiation to ionize the atoms या मॉलिक्यूल्स ऑफ the medium. और आयोनाइजेशन कैसे होती है, या तो डायरेक्ट कोलाइजन के नतीजे में होती है और या इलेक्ट्रोस्टैटिक interaction के नतीजे में होती है। ठीक है जी। जो तीसरी प्रॉपर्टी हम देखने जा रहे हैं that is fluorescence. ये इसका ताल्लुक जो है वो लुमिनेसेंस से है, यानी कि एमिशन ऑफ लाइट, लाइट का इखराज। तो फ्लोरेसेंस भी emission of, emission of radiation ही है। ठीक है, अब होता क्या है कि जब ये radiation एंटर होती है मीडियम में तो मीडियम जो है वो इनको एब्जॉर्ब कर लेता है, लेकिन जब वो एब्जॉर्ब करता है तो वो एब्जॉर्ब करता है हाई एनर्जी और हाई फ्रीक्वेंसी radiation. ठीक है, अब ये जो radiation वो एब्जॉर्ब करता है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक भी हो सकती हैं और वो न्यूक्लियर radiation भी हो सकती हैं, लेकिन जब वो मीडियम radiation खारिज करता है तो वो खारिज करता है लो फ्रीक्वेंसी radiation, और ये radiation हमेशा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम के अंदर ही हो सकती हैं, होती हैं, ये विजिबल भी हो सकती हैं और इसके अलावा अल्ट्रावायलेट भी हो सकती हैं। ऐसी radiation जो हमें नज़र नहीं आती वो भी हो सकती हैं।
यानी कि फ्लोरेसेंस जो है वो एमिशन है किसका, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक radiation का, ठीक है। कौन सी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक radiation? Low frequency. तो जब हमारी, जब हमारी ये देखें जी, ये कोई मीडियम है और ये आ रही हैं हमारी न्यूक्लियर रेडिएशंस। कोई भी मीडियम जब न्यूक्लियर radiation को एब्जॉर्ब करता है तो वो उनको फिर खारिज भी करता है, लेकिन जब वो एब्जॉर्ब करता है तो वो हाई फ्रीक्वेंसी होती हैं, लेकिन जब वो एमिट करता है तो वो लो फ्रीक्वेंसी होती हैं, ठीक है। जब वो एब्जॉर्ब करता है तो वो न्यूक्लियर radiation होती हैं या वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक भी हो सकती हैं, लेकिन जब वो इनको खारिज करता है तो ये सिर्फ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक ही होती हैं, ठीक है। और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम के अंदर ये कोई भी हो सकती हैं, ठीक है जी। It is a form of luminescence, जैसे मैंने कहा कि ये रोशनी के इखराज जैसा ही है। In most cases the emitted light has a longer wavelength, जैसे हमने बात की कि इनकी जो, अ, फ्रीक्वेंसी होती है वो लो होती है, जब ये खारिज करता है मीडियम, फ्रीक्वेंसी लो होगी तो वेवलेंथ क्या होगी, वो ज़्यादा होगी, and therefore lower energy than the absorb radiation. तो जैसे हमने बात की कि जब इन radiation को एब्जॉर्ब करेगा मीडियम वो हाई फ्रीक्वेंसी और हाई एनर्जी होंगी, लेकिन जब इनको खारिज करेगा तो लो फ्रीक्वेंसी और लो एनर्जी वाली होंगी, ठीक है जी। अब रेंज और आयोनाइजेशन जो है इनका आपस में बहुत ताल्लुक है। अब मीडियम के अंदर ये पेनिट्रेट कर रही है, अब जितनी ज़्यादा ये आयोनाइजेशन प्रोड्यूस करेगी उतनी जल्दी ये अपनी जो एनर्जी है उसको लूज़ कर देगी। नतीजा क्या होगा, इसकी जो रेंज होगी वो कम हो जाएगी। और अगर कोई radiation किसी मीडियम के अंदर एंटर होती है और एंटर होने के बाद वो कम आयोनाइजेशन प्रोड्यूस करती है, थोड़े interaction होते हैं उसके, थोड़े कोलिजन होते हैं, वो अपनी कम एनर्जी जो है वो लूज़ करती है, तो उसकी जो रेंज है मीडियम के अंदर, उसकी जो पेनिट्रेशन है वो ज़्यादा हो जाएगी। इसका मतलब है कि अगर रेंज ज़्यादा होगी तो इसका मतलब है कि उसकी आयोनाइजेशन उसकी वजह से कम हो रही है, उसकी आयोनाइजेशन पावर कम है। और अगर रेंज कम होगी तो फिर इसका मतलब है कि उसकी आयोनाइजेशन पावर ज़्यादा है। The penetrating power या range of nuclear radiations depends upon the ionizing power of the radiation. The radiation continues to penetrate matter until it has lost all of its energy. यानी कि जब तक कोई radiation अपनी पूरी एनर्जी को, अ, जो है वो खारिज या ज़ाया नहीं कर देती तब तक वो मीडियम के अंदर पेनिट्रेट करती रहती है। लेकिन आमतौर पर, अ, ऐसी रेडिएशंस जिनकी आयोनाइजेशन पावर ज़्यादा होती है उनकी रेंज कम होती है, वो ज़्यादा, अ, दूर तक नहीं जा पाती मीडियम के अंदर। उसकी वजह ये होती है कि वो जितनी ज़्यादा आयोनाइजेशन प्रोड्यूस करेंगी, ठीक है, उतनी जल्दी अपनी एनर्जी को लूज़ करेंगी और उतनी ही कम उनकी रेंज होगी। तो हम चलते हैं जी, सबसे पहले हमारे पास, अ, अल्फ़ा पार्टिकल्स हैं। हम देखने जा रहे हैं कि अल्फ़ा पार्टिकल्स जो हैं ये जब मीडियम के साथ इंटरेक्ट करते हैं तो ये कैसे बिहेव करते हैं।
तो पहले इनकी रेंज देख लेते हैं। आपको पता है कि एक अल्फ़ा पार्टिकल जो है ये बहुत हैवी पार्टिकल है। एक अल्फ़ा पार्टिकल के अंदर दो प्रोटॉन्स और दो न्यूट्रॉन्स होते हैं, तो यूँ कुल मिला के इसका जो चार्ज है वो प्लस टू है और इसका जो मास नंबर है वो फोर है, ठीक है। तो काफ़ी हैवी पार्टिकल है, चार्ज भी इसका ज़्यादा है और मैस भी इसका ज़्यादा है, इसलिए जो अल्फ़ा पार्टिकल्स हैं इनकी आयोनाइजेशन पावर बहुत ज़्यादा है, इनके कोलिजन्स बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है जी। An alpha particle travels a well defined distance in the medium. चूँकि ये बहुत हैवी होता है इसलिए इसको बहुत कम जो है वो रुकावट का या डिफ्लेक्शन का सामना करना पड़ता है। तो अल्फ़ा पार्टिकल का जो पाथ होता है वो क्लियर पाथ होता है, बड़ा वेल डिफाइंड पाथ होता है, ठीक है। An alpha particle travels a well defined distance in medium before coming to rest. The distance is called the range of the particle, ठीक है। As the particle passes through a solid, liquid or gas, it loses energy due to excitation and ionization of atoms and molecules. जैसा कि हमने पीछे बात की कि जब अल्फ़ा पार्टिकल्स किसी मीडियम के अंदर जाएंगे तो उस मीडियम के जो पार्टिकल्स हैं, उस मीडियम के जो एटम्स और मॉलिक्यूल्स हैं, उनको क्या करेंगे, उनको आयोनाइज भी करेंगे और उनको एक्साइट भी करेंगे, जिसके नतीजे में अल्फ़ा पार्टिकल्स अपनी एनर्जी को लूज़ करेंगे। और क्या होगा, ये जब एनर्जी को लूज़ करेंगे तो जल्दी ही रेस्ट में आ जाएंगे, जल्दी ही रुक जाएंगे, उस मीडियम के अंदर एब्जॉर्ब हो जाएंगे। और अच्छा, अब ये जो आयनाइजेशन या एक्साइटेशन हो रही है, पीछे हमने डिस्कस किया है कि ये डायरेक्ट कोलाइजन के नतीजे में भी हो सकती है और इसके अलावा इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन के नतीजे में भी हो सकती है, क्योंकि अल्फ़ा पार्टिकल पर भी चार्ज है और जब ये किसी भी किसी भी मीडियम में से गुजरेगा तो ज़ाहिर बात है कि आपको पता है कि उस मीडियम के अंदर पॉजिटिव नेगेटिव चार्जेस, दोनों चार्जेस मौजूद होते हैं। तो अल्फ़ा पार्टिकल जो है ये इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शन के नतीजे में भी आयनाइजेशन और एक्साइटेशन प्रोड्यूस कर सकता है। इसके अलावा डायरेक्ट इसका कोलाइजन भी हो सकता है उस मीडियम के साथ। अच्छा जी, ionization is the main interaction with matter to detect the particular, uh, the particle और the measure its energy. यानी कि पार्टिकल को डिटेक्ट करने के लिए हमारे पास जो मेन एक तरीका है वो है उसकी आयनाइजेशन पावर को मेजर करना, ठीक है। इसके अलावा आयनाइजेशन पावर से हम उसकी एनर्जी भी मेजर कर सकते हैं, ठीक है। In each collision alpha particle loses an average of 35 electron volt energy. तो यहाँ पर जो बुनियादी बात हमने सीखी है वो ये सीखी है कि अल्फ़ा पार्टिकल जो है बहुत हैवी पार्टिकल्स होते हैं, इसलिए जब ये मीडियम के अंदर एंटर होते हैं तो ये बहुत ज़्यादा आयोनाइजेशन और एक्साइटेशन प्रोड्यूस करते हैं और जल्दी ही अपनी एनर्जी लूज़ कर देते हैं। हालांकि इनका जो पाथ होता है वो क्लियर होता है, लेकिन इनकी जो रेंज होती है वो कम होती है। तो अल्फ़ा पार्टिकल की जो रेंज होती है वो लो होती है, लेकिन इनकी जो आयोनाइजेशन होती है वो बहुत ही ज़्यादा होती है।
अच्छा जी, इनकी जो रेंज है, जिस तरह हमने पीछे बात कर चुके हैं, वो डिपेंड करती है चार्ज के ऊपर, मैस के ऊपर और एनर्जी के ऊपर। चार्ज जितना ज़्यादा होगा उतनी ज़्यादा आयोनाइजेशन प्रोड्यूस करेंगे और उतनी कम इनकी रेंज होगी। मैस जितना ज़्यादा होगा इंटरेक्शन उतने ज़्यादा होंगे, उतनी जल्दी ये एनर्जी लूज़ करेंगे और इनकी रेंज क्या होगी, कम होगी। इसके अलावा मीडियम की डेंसिटी अगर ज़्यादा होगी तो रेंज कम होगी और अगर मीडियम की डेंसिटी कम होगी तो रेंज ज़्यादा होगी। इसके अलावा आयोनाइजेशन पोटेंशियल, अगर मीडियम के जो मॉलिक्यूल्स या एटम्स हैं, अगर उनका आयोनाइजेशन पोटेंशियल लो है, कम है, ठीक है, तो रेंज क्या हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी। और अगर उनका आयोनाइजेशन पोटेंशियल ज़्यादा है, आयोनाइजेशन पोटेंशियल अगर ज़्यादा होगा तो वो ज़्यादा एनर्जी लेंगे, अगर वो ज़्यादा एनर्जी लेंगे तो जो radiation है ज़ाहिर बात है वो ज़्यादा एनर्जी देंगी तो वो जल्दी रेस्ट में आ जाएंगी, ठीक है। तो ये है जी कि रेंज किन चीज़ों पर डिपेंड करती है। उसके बाद जो आयोनाइजेशन है, जैसा कि हमने बात की कि ये इनका जो पाथ होता है वो बहुत ही वेल डिफाइन होता है, ये तकरीबन स्ट्रेट लाइन में मूव करते हैं। जब ये मीडियम के अंदर जाते हैं तो इनको ज़्यादा डिफ्लेक्शन का सामना नहीं करना पड़ता, इसलिए ये स्ट्रेट पाथ में मूव करते रहते हैं, ठीक है जी। And do not does not approach too closely to the nucleus, और ये न्यूक्लियस के बहुत करीब नहीं जाते due to repulsion. Thus alpha particles continues producing intense ionization along its straight path, ठीक है जी, यानी कि स्ट्रेट पाथ में ये आयोनाइजेशन प्रोड्यूस करते हैं, हत्ता कि आयोनाइजेशन की वजह से इनकी जो सारी एनर्जी है वो एब्जॉर्ब हो जाती है उस मीडियम के अंदर, और आखिर में ये क्या करते हैं, उस मीडियम से दो इलेक्ट्रॉन एब्जॉर्ब करते हैं और ये क्या बन जाता है, हीलियम का एक एटम बन जाता है। क्योंकि अगर आप हीलियम को देखें तो हीलियम के न्यूक्लियस में दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन होते हैं, तो हीलियम का न्यूक्लियस तो अल्फा पार्टिकल ऑलरेडी होता ही है, लेकिन अगर इसको दो इलेक्ट्रॉन्स भी मिल जाएं तो ये पूरा हीलियम का एटम बन जाएगा। तो अल्फा पार्टिकल जब अपनी सारी एनर्जी लूज़ कर देते हैं उस मीडियम के अंदर, तो ये उस मीडियम से दो इलेक्ट्रॉन एब्जॉर्ब करते हैं और ये बन जाता है हीलियम का एटम, ठीक है जी। फिर उसी मीडियम के अंदर ही ये स्टे करते हैं। उसके बाद फ्लोरिसेंस है जी, तो जिस तरह हमने कहा कि जो मीडियम के एटम्स या मॉलिक्यूल्स हैं वो क्या करते हैं, वो अल्फ़ा पार्टिकल को एब्जॉर्ब कर लेते हैं और एब्जॉर्ब करने के बाद फिर वो उनको एमिट भी करते हैं, लेकिन जब वो एमिशन होता है तो वो एमिशन हमेशा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक radiation की शक्ल में ही होता है, ठीक है। ये बात भी हमने पीछे डिस्कस कर ली है। आगे चल के हम देखेंगे कि अल्फ़ा, बीटा और गैमा जो है वो किस किस मीडियम के साथ, किस किस मटेरियल के साथ फ्लोरेसेंस प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है जी। अब देखें जी हमारे पास नेक्स्ट आ गई बीटा। देखें हमने कहा कि अल्फ़ा बहुत मैसिव होती है, अल्फ़ा पार्टिकल्स बहुत भारी होते हैं, इनका चार्ज बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए इनकी रेंज कम होती है। इनको हम एक आम जो हमारा पेपर है, एक पेपर शीट के ज़रिए भी इसको रोक सकते हैं, एब्जॉर्ब कर सकते हैं, ठीक है। अब आगे चलते हैं बीटा। ये बीटा के सामने हमने एल्यूमिनियम की एक शीट रखी हुई है, इसका मतलब है कि बीटा जो है इनको पेपर से एब्जॉर्ब नहीं किया जा सकता, इनकी जो रेंज है वो अल्फ़ा के मुकाबले में ज़्यादा होती है।
Beta particles also lose energy by producing ionization. ये भी आयोनाइजेशन प्रोड्यूस करते हैं, लेकिन आपको पता है कि बीटा पार्टिकल जो होते हैं ये हमारे पास दे आर इलेक्ट्रॉन्स, और इलेक्ट्रॉन जो है, एक इलेक्ट्रॉन जो है वो 1840 गुना, आ, जो है वो छोटा होता है एक प्रोटॉन के मुकाबले में। तो एक अल्फ़ा पार्टिकल के मुकाबले में एक इलेक्ट्रॉन जो है वो तकरीबन 7000 गुना, 7000 टाइम्स जो है वो स्मॉलर होता है। इसलिए इनकी जो आयोनाइजेशन पावर होती है वो बहुत ही कम होती है। इनकी जो आयोनाइजेशन एबिलिटी है वो 100 गुना कम होती है और इसी वजह से इनकी जो रेंज है वो 100 गुना ज़्यादा होती है अल्फ़ा पार्टिकल के मुकाबले में। बीटा पार्टिकल आसानी से डिफ्लेक्ट हो सकते हैं जब इनका कोलिजन होता है, क्योंकि बहुत लाइटर होते हैं, ठीक है। So the path of beta particles, अगर आप बीटा पार्टिकल को देखें मीडियम के अंदर तो इनका पाथ अल्फ़ा की तरह स्ट्रेट नहीं होता, बल्कि इनका पाथ बहुत ही जिग जैग होता है। यही वजह है कि इनकी रेंज निकालने के लिए हम ये नहीं देखते कि इनका पाथ कैसा है, बल्कि हम इनकी जो पेनिट्रेशन होती है मीडियम के अंदर, उस पेनिट्रेशन से हम इसकी रेंज कैलकुलेट करते हैं, ठीक है जी। अ, उसके बाद जी the more dense the material through the beta particle pass the shorter the range. ज़ाहिर बात है, अ, जो रेंज है वो डिपेंड करती है डेंसिटी ऑफ द मीडियम पे। मीडियम की डेंसिटी जितनी ज़्यादा होगी, जितना ज़्यादा थिक मीडियम होगा, रेंज उतनी ही कम होगी। मैस ऑफ बीटा पार्टिकल जो है हमने बताया कि इलेक्ट्रॉन के बराबर होता है, और इसकी जो बीटा की जो, अ, हेड ऑन कोलिजन के नतीजे में जो आयोनाइजेशन होती है वो बहुत ही कम होती है। बीटा पार्टिकल को हम एक एल्यूमिनियम की शीट के ज़रिए रोक सकते हैं। यहाँ पर हमने लिखा है थ्री एम ई वी, यानी कि तीन मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी रखने वाला एक बीटा पार्टिकल जो है उसको हम 6.5 मिलीमीटर, अ, थिक एल्यूमिनियम शीट से, ये एल्यूमिनियम फॉयल है, थिक एल्यूमिनियम शीट से हम उसको रोक सकते हैं, ठीक है जी। बीटा पार्टिकल्स कैन प्रोड्यूस, जिस तरह अल्फा पार्टिकल्स है बिल्कुल वैसे ही बीटा पार्टिकल भी फ्लोरेसेंस प्रोड्यूस कर सकते हैं। अब आ जाते हैं जी हम गैमा radiation के ऊपर। गैमा radiation जो है, अ, ये आपको पता है दे आर फोटॉन्स, ये फोटॉन्स होते हैं। अब फोटॉन जो है दे आर मैसलेस, चार्जलेस, इसलिए फोटॉन की वजह से जो आयोनाइजेशन है वो बहुत ही कम होगी। यही वजह है कि ये अपनी एनर्जी बहुत कम लूज करेंगे और इनकी जो पेनिट्रेशन है मीडियम के अंदर या इनकी जो रेंज है वो बहुत ही ज़्यादा होगी, ठीक है। Photons are removed from a beam by either scattering or absorption in the medium. इनके मीडियम के अंदर या तो ये स्कैटर्ड होते हैं या ये एब्जॉर्ब हो जाते हैं, ठीक है जी, जिस बीम के अंदर ये होते हैं, इसके अलावा कोई चांस नहीं है। Gamma ray interact with matter in three ways. Gamma radiation हमने पहले भी पढ़ा, तीन तरह से matter के साथ इंटरेक्ट कर सकती हैं। अगर इनकी एनर्जीज जो हैं वो 0.5 एम ई वी हैं तो फिर ये फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट करेंगी। अगर इनकी एनर्जी 0.1 एम ई वी से 1 एम ई वी के दरमियान है तो फिर कॉम्पटन इफेक्ट होगा, और अगर इनकी एनर्जीज 1.02 एम ई वी के बराबर या इससे ज़्यादा हैं तो फिर ये पेयर प्रोडक्शन होगी, ठीक है जी। तीन तरह से ये matter के साथ इंटरेक्ट करती हैं। अच्छा जी, इनकी जो इंटेंसिटी है, चूँकि ये मीडियम के अंदर एब्जॉर्ब हो सकती हैं या स्कैटर हो सकती हैं, पीछे हमने कहा, तो इस वजह से जो जो ये मीडियम के अंदर ट्रैवल करती जाएंगी गैमा radiation, इनकी जो इंटेंसिटी है वो कम होती जाएगी। अब जो इंटेंसिटी है ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है स्क्वायर ऑफ the distance है, यानी कि ये इनवर्स स्क्वायर लॉ को फॉलो करती हैं, ये इनवर्स स्क्वायर लॉ को फॉलो करती हैं। In solids the intensity decreases exponentially. Solids के अंदर इनकी जो इंटेंसिटी है वो लीनियरली नहीं बल्कि एक्सपोनेंशियली एकदम से यूं करके डिक्रीज करती है। तो अगर आप इनका इंटेंसिटी का रिलेशन देखें सॉलिड्स के अंदर तो आपको ये देखें नज़र आ रहा है E raise to power minus mu x. ये जो म्यू है ये क्या है, लीनियर एब्जॉर्प्शन कॉफिशेंट, और ये जो एक्सपोनेंशियल आ गया है इसका मतलब है कि ये जो एब्जॉर्ब होंगी, ठीक है, यूं करके एकदम से ये एब्जॉर्ब होंगी, क्योंकि जो जो इनकी इंटेंसिटी कम होती जाएगी इनकी जो एब्जॉर्प्शन है वो क्या होती जाएगी, ज़्यादा होती जाएगी। तो ये भी फ्लोरेसेंस प्रोड्यूस कर सकती हैं। अल्फा, बीटा और गैमा, इनकी फ्लोरेसेंस किस किस के साथ हो सकती है, लाइक जिंक सल्फाइड के साथ, सोडियम आयोडाइड के साथ, इसके अलावा बेरियम प्लाटिनो साइनाइड के साथ। इनकी अगर आप इन मटेरियल्स की स्क्रीन बनाएं, कोटेड स्क्रीन, तो उनके साथ इनकी जो है फ्लोरेसेंस का इफेक्ट जो है ये प्रोड्यूस कर सकती हैं। अब बात कर लेते हैं हम न्यूट्रॉन्स की। तो न्यूट्रॉन जो होते हैं actually they are very, they are neutral particles, और चूंकि ये न्यूट्रल हैं इसलिए आसानी के साथ ये एब्जॉर्ब या डिटेक्ट नहीं होते, ठीक है। Being neutral particles their range is very large, they are extremely penetrating particles. To be stopped और slowed neutron must undergo direct collision. चूंकि इनका चार्ज नहीं है सो इनको रोकने के लिए इनका डायरेक्ट या हेड ऑन कोलाइजन होना चाहिए, ठीक है। सो इनकी जो पेनिट्रेशन है बाकी सब के मुकाबले में वो बहुत ज़्यादा है। मटेरियल सच एज वाटर और प्लास्टिक, ठीक है, इनके अंदर क्या होता है, they contains more low mass nuclei, इनके अंदर कम मैस वाले न्यूक्लियस ज़्यादा होते हैं पर यूनिट वॉल्यूम, इसलिए इनको स्टॉप करने के लिए हम जो है वो इनको एब्जॉर्ब करने के लिए हैवी वाटर को यूज़ करते हैं, हम डी टू ओ को यूज़ करते हैं, ठीक है। न्यूट्रॉन चूँकि ये न्यूट्रल होते हैं इसलिए इनकी, इनकी वजह से इनडायरेक्ट आयोनाइजेशन, इनकी डायरेक्ट आयोनाइजेशन जो है यानी कि इनका जो interaction है इलेक्ट्रोस्टैटिक interaction बहुत कम होता है, लेकिन ये इनडायरेक्ट आयोनाइजेशन प्रोड्यूस कर सकते हैं, और वो जो इनडायरेक्ट आयोनाइजेशन है ज़ाहिर बात है वो उसके चांसेस कम होते हैं। मिसाल के तौर पर हाइड्रोजन एटम से ये क्या करते हैं, उसके प्रोटॉन को, हाइड्रोजन एटम में चूँकि उसके न्यूक्लियस में एक ही प्रोटॉन होता है तो न्यूट्रॉन क्या कर सकता है, डायरेक्ट हेड ऑन कोलाइजन के साथ इस न्यूट्रॉन को यहाँ से नॉक आउट कर सकता है और आयोनाइजेशन इस तरह से ये इनडायरेक्ट आयोनाइजेशन जो है वो प्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है जी।
Neutrons produce a very little indirect ionization when they interact with materials containing hydrogen atom and knock out the protons. Neutrons causes fission. आपको पता है न्यूक्लियर फिशन के अंदर हम जो फास्ट मूविंग न्यूट्रॉन्स हैं उनको यूज़ करते हैं। द समरी ऑफ, उसके बाद फाइनली हम इसकी जो समरी है उसको देखते हैं जी, अल्फ़ा, बीटा और गैमा radiation की इनकी प्रॉपर्टीज़ की बुनियाद पे। तो सबसे पहले अगर करेक्टरिस्टिक है हमारे पास फर्स्ट कॉलम में, दूसरे कॉलम में अल्फ़ा, फिर बीटा और फिर गैमा। अगर नेचर को देखा जाए तो अल्फ़ा पार्टिकल जो है ये हीलियम न्यूक्लियाई हैं, इनके ऊपर चार्ज प्लस टू ई और इनका जो मास नंबर है वो फोर है। बीटा पार्टिकल इलेक्ट्रॉन है या पॉजिट्रॉन है। गैमा रेज जो है ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस हैं या फोटॉन्स हैं। सोर्स कहाँ से आते हैं? अल्फ़ा पार्टिकल का सोर्स हमारे पास रेडॉन है, बीटा पार्टिकल्स का स्ट्रोनिशियम है और इसी तरह से जो गैमा है वो हमारे पास कोबाल्ट है। आयनाइजेशन देखी जाए तो अल्फ़ा पार्टिकल की सबसे ज़्यादा है ten raise to the power four, beta की ten raise to the power two और गैमा की अबाउट वन। और रेंज देखी जाए तो अल्फ़ा पार्टिकल की चूँकि रेंज सबसे ज़्यादा है इसलिए इसकी सॉरी आयनाइजेशन सबसे ज़्यादा है इसलिए इसकी रेंज कम होगी सेवरल सेंटीमीटर्स एयर के अंदर। बीटा पार्टिकल की एयर के अंदर सेवरल मीटर्स होती है और गैमा radiation जो है एयर के अंदर ये मूव करती रहती हैं और ये मूव ये फॉलो करती हैं इनवर्स स्क्वायर लॉ को। एब्जॉर्ब करने के लिए हम अल्फ़ा पार्टिकल को अगर एक पेपर से एब्जॉर्ब कर सकते हैं। बीटा पार्टिकल के लिए हमारे पास आमतौर पर वन से लेकर फाइव मिलीमीटर थिक एल्यूमिनियम शीट होती है और गैमा radiation जो है चूँकि ये बहुत ही फास्ट मूविंग फोटोन फोटोन जो कि स्पीड ऑफ लाइट से मूव करते हैं तो इनको रोकने के लिए हमारे पास जो लेड का शीट या ब्लॉक होता है उसके ज़रिए हम इनको रोक सकते हैं। एनर्जी स्पेक्ट्रम देखा जाए तो अल्फ़ा पार्टिकल जो है वो सेम एनर्जी के साथ निकलते हैं, बीटा पार्टिकल जो है डिफरेंट एनर्जीज के साथ और गैमा भी डिफरेंट एनर्जीज के साथ निकलते हैं। स्पीड अल्फा की ten raise to the power seven metre per second approximately, beta particles की one into ten raise to the power eight approaching to speed of light, और चूँकि गैमा radiation जो है ये फोटॉन्स ही होते हैं सो ये मूव करते हैं विद स्पीड ऑफ लाइट। तो ये था जी हमारा एक ब्रीफ सा lecture on interaction with radiation with interaction of radiation with matter. इसमें हमारे पास न्यूक्लियर रेडिएशन हैं सारी, अल्फ़ा, बीटा एंड गैमा। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you, अल्लाह हाफिज़।